नमस्कार दोस्तों, मैं चल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, then let's start.
So friends, आज हम जानेंगे मॉस्किटो बैट सर्किट में जो TRANSISTOR रहती है उस TRANSISTOR को कैसे चेक किया जाता है या फिर किस कंडीशन पे मल्टीमीटर से चेक करने के बाद हम इस TRANSISTOR को ओके मान सकते हैं या फिर ये ठीक है कह सकते हैं। सो गाइस, इसे चेक करने के लिए सबसे पहले हमें जो करना होगा वो ये है कि इस TRANSISTOR को हमें बोर्ड से निकालना होगा, क्योंकि सर्किट बोर्ड से जुड़े होने के कारण इसका रीडिंग गलत भी आ सकता है। सो इसलिए हम इसे सबसे पहले इस बोर्ड से अलग कर लेंगे। और वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, मैं इसलिए पहले से ही इसे डिसोल्डरिंग करके रखा है। तो चलिए इसे निकालते हैं। सो गाइस, ये रहा वो TRANSISTOR जिसका नंबर है d882। और गाइस, नॉलेज के लिए बता दूं, ये एक एन पी एन TRANSISTOR है। तो चलिए आप इसे मल्टीमीटर के थ्रू चेक करते हैं। सो मल्टीमीटर से इसे चेक करने के लिए हमें सबसे पहले मल्टीमीटर को बाजार मोड में लेना होगा। सो गाइस, इस TRANSISTOR को चेक करने के लिए इस TRANSISTOR के पीछे जो हीटसिंक वाला साइड है उसे हम बैक साइड पे रखेंगे। सो, सबसे पहले हम इस TRANSISTOR की जो बेस पिन है यानी ये पिन, इस पिन पे रेड प्रोब को टच करेंगे और उसके बाद ब्लैक प्रोब से यहाँ पर टच करेंगे। सो गाइस, मल्टीमीटर में आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ रीडिंग आ रहा है और अब हम ब्लैक प्रोब को दूसरे पिन पे टच करेंगे। सो गाइस, मल्टीमीटर की तरफ ध्यान दीजिएगा, इस पिन पे टच करने पर भी हमें यहाँ पर कुछ डिजिट दिखाई दे रहा है। सो गाइस, ये TRANSISTOR सही रहने का पहला कंडीशन ये है कि रेड प्रोब को TRANSISTOR की बेस में रखने के बाद ब्लैक प्रोब से बाकी दो पिनों में टच करने पर डिजिट शो होना चाहिए, लगभग 600 से लेके 850 तक। लेकिन गाइस, यहाँ पर हमारा काम खत्म नहीं होता है। अब हमें क्या करना है, अब हमें इस मल्टीमीटर के प्रोब को चेंज करके हमें फिर से इस TRANSISTOR को चेक करना पड़ेगा कुछ इस तरह से। सो, इस बार हम रेड प्रोब को TRANSISTOR की बीच में रखेंगे और गाइस मल्टीमीटर की तरफ ध्यान दीजिएगा, अब हम ब्लैक प्रोब को इस पिन के साथ टच कर रहे हैं यानी बेस के साथ टच कर रहे हैं। सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो मल्टीमीटर में कोई भी चेंजेस नहीं है और चेंजेस होगा भी नहीं, यानी मल्टीमीटर में इस बार कोई भी डिजिट नहीं आएगी, सिर्फ वन रहेगी। और उसके बाद फिर से ब्लैक प्रोब को दूसरे पिन पे टच करने के बाद गाइस मल्टीमीटर की तरफ ध्यान दीजिएगा, इस बार भी मल्टीमीटर में कोई भी चेंजेस नहीं होगा, यानी कोई भी डिजिट मल्टीमीटर में नहीं आएगी, सिर्फ वन रहेगी। और उसके बाद रेड प्रोब को हम इस पिन पे रखेंगे और ब्लैक प्रोब से बाकी दो पिनों पे टच करेंगे, जैसे कि यहाँ पर। और इस बार भी मल्टीमीटर में कोई भी चेंजेस होना नहीं चाहिए, यानी सिर्फ वन रहेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो। आप दूसरे पिन पे टच करते हैं और दूसरे पिन पे टच करने पर भी मल्टीमीटर में कोई भी चेंजेस होना नहीं चाहिए और मल्टीमीटर में सिर्फ वन रहेगी। सो इसी कंडीशन पे हम इस TRANSISTOR को बिल्कुल ओके मान सकते हैं। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.